भार्टी जंदा पार्टी ने दिली की अर्विन के जिवाल सरकार पर जल बोर्ड में घोटाला का आरोप लगा दिया है भाजपा का दावा है कि 2022 में सीवेश ट्रीटमेंट प्लांट अपग्रेडेशन के काम में अनुमती लागत से अधिका ठेका देकर घोटाला किया गया भाजपा ने दिली के मुख्य मंतरी को ब्रस्टा चार का पर्याय और लूट खसोट का एक्सपोर्ट बताया भाजपा का रोब है कि 10 स्टीपी के ठेकों में पहली नजर में 400 से 500 करोड का घोटाला किया गया दिली भाजपा के अधक्ष विरेन सच देवा ने LG को लेटर लिखकर जाच कराने की मांग की है भाजपा ने ब्रस्टा चार का ये दावा ऐसे समय पर किया है जब आम आदमी पार्टी सरकार कतित शराग घोटाले को लेकर मुश्किलों का सामना कर रही है आपको बता दे गौरव भाटिया ने कहा है 10 स्टीपी का अप्ग्रेडेशन और अग्मेंटेशन होना था ये नियम है कि डीपी आर बनाना आवश्यक है पहला सवाल ये है कि आपने कितने डीपी आर बनाई दस बनवानी चाहिए थी लेकिन दो ही बनवाई दो डीपी आर जहां अनुमती लागत बढ़ा दिया और सभी दस पर लागू कर दिया कैटेगरी 2 में अपग्रेडेशन और अग्मेंटेशन दोनों होना था एक साधारर व्यक्ती भी जान जाएगा कि केवल अपग्रेडेशन होना तो कॉस्ट कम करना होगा और दोनों के लिए ज्यादा अर्विन केजरिवाल इतने बड़े घोटाले बाज हैं कि उन्होंने कैटेगरी 2 का ही एस्टिमेटम कैटेगरी 1 पर लागू कर दिया उन्होंने कहा कि अपग्रेडेशन और ऑग्मेंटेशन का कास्ट सब पर लगा दूँगा तो टेंडर की रकम बढ़ेगी और वसूली ज्यादा हो पाएगी ये तो केजरिवाल बताएं कि केटेगरी 2 का प्लान केटेगरी 1 पर क्यों लगाया वही भाजपर ने दावा किया कि नियम के खिलाफ जाकर सिंगल कोटेशन के बावजूद एस्टिमेट बनाने का ठेका दिया गया ये ठेका उस कंपनी को दिया गया जिसका काम पहले से संतोज जनक नहीं था भाटिया ने पूछा कि आखिर क्यों उस अजनसी को ठेका दिया गया भाटिया ने कहा कि शराब गोटाले की तरह इसमें भी कार्टिलाइजेशन के जर्ये ठेका दिया गया उन्होंने कहा कि L1 यानि lowest bidder यदी 100 रुपए कहता है तो इमानदार सरकार 70-80 रुपए करके जनता के पैसे बचा लेती है L1 ने bid पेश की 392 करोड की लेकिन अवार्ड दिया गया 408 करोड का जो खुद कह रहा था कि 352 करोड में काम करने के लिए तयार हूं उसे केजरिवाल सरकार ने 408 करोड रुपए दे दिये भाटे ने कहा पहली नजर में इन 10 ठेके में 400-500 करोड रुपए का घोटाला किया गया खबर लिखे जाने तक आम आदमी पार्टी की ओर से इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी गए ऐसी ही देश दुनिया की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहें समय डिजिटल विडियो को लाइक करें दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें